गाइज पबजी लाइट 0.20.4 के लिए एक ऐसी कॉन्फिक लेके आया हूँ जिसकी मदद से आप लैग फिक्स कर सकते हो देखिए गाइज कितना मस्त तरीक्से से हम पबजी लाइट खेल रहे हैं लैग की प्रोलम हमें बिल्कुल नहीं आ रहे हैं मक्खन की तरह हमारा कर रुक के चलता है उसकी प्रोलम खतम हो जाए कि मक्खन की तरह चलने वाला है कोई दिक्कत नहीं आने वाली है बस आपने वीडियो को अच्छे से समझ लेना है कैसे आपने कौन फीक को अपलाई करना है और इसके साथ मैं आपको बता तूँ कि हमने एक टार्गेट रख ह है सबसे पहरे जो मैंने आपको description box में link दिया है उसी पर guys आपने click करके config है वो download कर लेनी है जैसे आप guys click करेंगे तो media fire की site में enter कर जाओगे और guys एक और बात बताओं कि आपने बहुत सारे यूटूबर्स देखे होंगे कि जैसे आप link पर क्लिक करते हैं तो बहुत सारी site open हो जाती है इधर क्लिक करो जाते हैं तो ऐसे चक्र में मैं नहीं डालता सीधा आपको file देता हूं सीधे आप download के option पर क्लिक करो और उसे download करो बस एक second के अंदर काम होता है कोई भी time नहीं लगता है यहाँ पर तो यहाँ पर हमारी file download हो जाती है गाइस file download होने के बाद अगर आपके पास जैड अचीवर एप है तो उसे download करके भी कर सकते हैं नहीं तो आप direct अपने file manager में चले जिए वहां से कैसे करते हैं मैं आपको बता देता हूं तो आपने file manager में चले जाना है अब जो file download की है वो कहां पर download होगी वो downloads में होगी चाहे आप वहां से copy करके अलग folder में रख लें जैसे मैंने करके रखी हुए क्योंकि यहाँ पर हम extract करेंगे तो साथ के साथ file निकल के सामने आ जाएगी जिसे हमने apply करना है तो guys यहाँ पर zip file पर हमने click किया और नीचे extract hair का option आ गया और इस पर click किया तो एक और file निकल के आ चुकी है ultra lag fix config guys extract करने के बाद ultra lag fix config पे हम click करेंगे एक बार फिस से click करेंगे तो यहाँ पर फाइल निकल के आ चुकी है medium lag fix config और ultra low end medium lag fix config अगर आपके पास तीन जीबी चार जीबी रैम का स्मार्टफोन है तो यह जूज कीजिए अगर आपके पास वन जीबी डेट जीबी या फिर टू जीबी रैम का स्मार्टफोन है तो ultra low end आपने इस पे click करके यह config है copy कर लेनी है लेकिन मेरे पास है 3GB रैम का तो आपने यहाँ पर इस पर click करना है और यहाँ से file है वो copy कर लेनी है user custom.ini की और यहाँ पर guys आपने copy करने के बाद जाना है android में android में जाने के बाद data में जाना है data में जाने के बाद guys आपने pubg light का folder रूंड लेना है com.tencent.ig light आपने इस पे click करना है इस पे click करने के बाद files में जाना है files में जाने के बाद guys आपने ui4 game पे जाना है shadow tracker extra पे जाना है फिर से आपने guys shadow tracker extra पे click करना है अगर समझ नहीं आ Android पर क्लिक करना है बस नीचे घाइस आप को पेश्ट का अपेशन के करना है इसके क्लिक करेंगे यहां पर आपने ऐडिक में कर देदा देना है यहां पर यह पर यह परियो ई 0.20.4 के अपडेट में लैक फिक्स कर सकते हो कैसा लगा वीडियो में चुरूब बताए और सब्सक्राइब चुरूब कर लेना और इस्टाग्राइब पे फोलो कर लो अगर कोई दिक्कत आती है वहाँ पे मुझे डिम कीजिए बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में चलिए बा बाइबुरूब बाईबुरूब।